डियर स्टूडेंट्स, मैं आज की इस वीडियो में एक ParagraphWriting को बताने वाला हूँ या फिर एक ऐसे राइटिंग को बताने वाला हूँ, वो क्या है, Visit To A Zoo या फिर visiting of a zoo. Okay, तो इसमें क्वेश्चन किस तरह से होगा, write a paragraph and share your experience of visiting a zoo. Okay, मतलब यहाँ पर एक पैराग्राफ लिखना पड़ेगा, जिस पैराग्राफ के थ्रू आप लोग, अ, आपको ये शेयर भी करना पड़ेगा कि आपका experience कैसा रहा जू को देख करके। तो ये यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट, अ, पैराग्राफ है। ओके, आप लोग अक्सर जू देखने जाते हैं, बहुत ही अच्छा experience होता है, तो उस experience को इस पैराग्राफ में शेयर करना पड़ेगा। तो और एक चीज़ बता दूं, ये जो मैं पैराग्राफ बताने वाला हूँ, अगर आप लोग अगर यहाँ पर एक लेटर आ जाए कि एक लेटर में अपने experience को शेयर करो टू visiting a zoo, तो कैसे शेयर करेंगे? तो ये भी अब यहाँ पर जो बता रहा हूँ पैराग्राफ, ये लेटर के बॉडी हो गया। ओके, तो लेटर भी आप लोग लिख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं बता रहा हूँ पैराग्राफ। तो चलिए पैराग्राफ को शुरू करते हैं। Visit To A Zoo, ये हेडिंग है। During my visit to the zoo I was amazed, that means surprise, by the wide variety of animals on display. तो जू देखने के दौरान क्या हुआ, I was amazed मतलब सरप्राइज हो गया, by the wide variety of animals मतलब डिफरेंट टाइप ऑफ animals को देख करके। I saw majestic big cats like lions and tigers as well as playful primates like monkeys swinging from tree to tree. तो बंदर क्या कर रहे हैं, एक ट्री से दूसरे ट्री में स्विंगिंग कर रहे हैं, मतलब उछल रहे हैं, कूद रहे हैं। It was a unique opportunity to observe the animals up close and learn more about their behaviors and habitats. तो ये एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है, यूनिक अपॉर्चुनिटी है to observe the animals, animals को ऑब्जर्व करने के लिए closely and learn more about their behaviours. और ये भी हम लोग जान पाते हैं, नॉलेजेबल हो पाते हैं बिहेवियर्स, अलग-अलग एनिमल के बिहेवियर कैसा है, एंड हैबिटेट्स मतलब उनकी रहने की जगह भी कैसा है, शेल्टर कैसा है। I was particularly impressed by the zoo keepers. तो मैं ज़्यादा इम्प्रेस हूँ particularly by the zoo keepers. Zoo keepers मतलब जू के जो रखवाला है, मतलब जू के जो ऑनर्स है। Who are knowledgeable, जो नॉलेजेबल है, friendly and dedicated to providing a safe and comfortable environment for both the animals and visitors.
वो डेडिकेटेड ये है कि providing a safe and comfortable environment, वो safe and comfortable environment provide करते हैं for both animals and visitors, दोनों के लिए, जानवरों के लिए, वहाँ पर जितने भी एनिमल्स हैं, different type of animals, okay, उनके लिए सेफ एनवायरनमेंट, अ, प्रोवाइड करते हैं, एंड विजिटर्स के लिए मतलब देखने वालों के लिए भी। Moreover the zoo had many interactive exhibits, तो इनसे ज़्यादा कहीं ज़्यादा जो है बहुत सारे देखने की चीज़ें हैं जो जू से हम लोगों को देख पाते हैं। Where I could touch and feed some of the animals, जहाँ पर मैंने कुछ एनिमल को टच कर पाया एंड फीड कुछ खिला पाया सम ऑफ द एनिमल्स, कुछ एनिमल्स को। Okay, overall my visit to the zoo was an enjoyable, educational and unforgettable experience. Overall जो जू देखे तो वो बहुत ही इंजॉयबल मोमेंट था, एजुकेशनल था, कुछ सीख पाए हम उनसे, एंड फॉर अनफॉरगेटेबल, और ये हम इन एक्सपीरियंस को कभी नहीं भूल पाएँगे। That help me appreciate the diversity of wildlife that exist in our world. और बहुत ही अच्छा फीलिंग हुआ डाइवर्सिटी ऑफ वाइल्ड लाइफ के लिए जो हमारे वर्ल्ड में एग्जिस्ट करता है, तो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है जू को देखना। हम एक नए पर्सपेक्टिव जो है माइंड में पैदा होता है और देखने का नज़रिया अलग होता है, और हम लोग बहुत सारे चीज़ों, चीज़ों के बारे में जानकारी हासिल करते हैं, अलग-अलग जानवरों के बारे में, अलग-अलग एनिमल्स के बारे में, अलग-अलग बर्ड्स के बारे में, रियल लाइफ के बारे में, उनके हैबिट्स के बारे में, उनके ऑब-, अ, क्लोजली हम ऑब्जर्व कर पाते हैं जू के थ्रू। ओके, आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने जू को देखा भी है, तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा कमेंट में ज़रूर बताइएगा।